Hello friends, lifestyle of housewife में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं बना रही हूँ नई रेसिपी है ये शंकरपारी बना रही हूँ। शंकरपारे, शंकरपारी जो भी आप लोग बोलते होंगे इसे, यही मैं, मैं आज बना रही हूँ यहाँ पे। तो इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे एक किलो मैदा। एक किलो मैदा के लिए मैंने लिया है यहाँ पे 300 ग्राम शुगर पाउडर और लिया है यहाँ पे मैंने डेढ़ सौ ग्राम देसी घी है ये, प्योर देसी घी है ये। डालडा का यूज़ नहीं कर करिए यहाँ पे आप लोग। और यहाँ पे मैंने लिया है दूध। दूध है ये मेरा ढाई सौ एम एल दूध है ये, पाव लीटर। इसको मैंने गर्म करके अच्छी तरह से ठंडा कर लिया है। और यहाँ पे मैंने तिल भी लिया है और देखिए यहाँ पे मैंने तिल भी लिया है, तिल को मैंने भून लिया है। और हमें लगेगा बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा हमें लगेगा, बिल्कुल थोड़ा सा ही बेकिंग सोडा लगेगा हमें। मैं अभी जब डालूँगी तभी आपको दिखाऊँगी कि कितना मैंने बेकिंग सोडा यहाँ पे ली थी। और नमक लगेगा हमें थोड़ा सा, सिर्फ टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए ज़रा सा नमक डालेंगे हम लोग। देखिए अब यहाँ पे मैं ज़रा सा नमक डाल रही हूँ। और इस इसके अंदर मैं थोड़ा सा ये घी डालूँगी, पहले थोड़ा घी डालकर और इसको मोयन लगा लूँगी अच्छी तरह से, ताकि हमारे जो शंकरपारी है वो अच्छी तरह से खस्ता बने। और मैंने यहाँ पे रवा यूज़ किया था, वो मैं आपको क्लिप में दिखाना भूल गई थी। तो मैंने यहाँ पे 100 ग्राम रवा भी लिया है, बारीक रवा है मेरा, एकदम बारीक वाला जो रवा होता है वो मैंने रवा लिया है यहाँ पे, बारीक सूजी। और अब यहाँ पे मैं सारा घी डाल दे रही हूँ, घी को एक बार मिला लूँगी। घी को मिलाने के बाद में मैं इसमें डालूँगी हमारा जो बारीक रवा है। देखिए कैसे मैं हाथों में मसलते हुए इसको मिलाते जा रही हूँ ना, इसी तरह से आपको हाथों में मसलते हुए मिलाना है। और पूरा जितना डेढ़ सौ ग्राम घी था हमारा, ये हमारा सारा डेढ़ सौ ग्राम घी हमारे इस मैदे में लग चुका है। और देखिए अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ये रवा। रवा को भी डालने के बाद में आपको उसी तरह से हाथों से मसलते हुए ही इसको आपको मिक्स करना है। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा, एक जैसा हो जाएगा, फिर हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। और बेकिंग सोडा को भी ऐसे ही मिक्स करेंगे, पूरी तरह से हाथों से मसलते मसलते मिक्स करेंगे, ताकि कहीं बेस बेकिंग सोडा जो हमारा है वो कहीं एक जगह पे पड़ा ना रहे। देखिए मैंने कितना बेकिंग सोडा डाला है, बस इतना ही आपको बेकिंग सोडा डालना है। ये वन टीस्पून इतना बेकिंग सोडा होगा, जो आपका वन टी एस पी वाला स्पून रहता है, उसी से ये one T S P baking soda मैंने डाली हूँ। और इसको अच्छी तरह से मिलाकर एक जैसा कर लेना है, ताकि हमारा बेकिंग सोडा कहीं यहाँ वहाँ पड़ा ना रहे। अब मैं इसमें डालूँगी तिल और पाउडर शुगर जो हमारा है। मैंने इसको घर में ही बनाया था पाउडर शुगर को, ये शॉप पे से नहीं लाया था मैंने, उसका टेक्सचर मुझे अच्छा नहीं लगता है, इसके लिए मैंने घर में ही बना लिया था।
अब इसको भी आपको अच्छी तरह से मिला लेना है और इसके बाद में हमको थोड़ा थोड़ा दूध डालकर इसको मिलाते जाना है। ये ढाई सौ एम एल दूध है मेरा। तो जब आप दूध मिलाएँगे ना इसके अंदर, तब इसका जो टेक्सचर है ना वो थोड़ा पतला नहीं होगा, बस क्रम्बली हो जाएगा मिक्स हो हो के। जब हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएँगे तब वो जाकर सारा जो हमारा आटा है ना वो एक जैसा होगा। और हमें इसको बिल्कुल भी गीला नहीं गूंदना है, बिल्कुल भी नरम नहीं करना है। जैसे बालूशाही का आटा होता है खस्ता, एकदम बिल्कुल भी वैसा ही हमें बिल्कुल करना है। अभी मैं आपको दूध मिलाने के बाद में इसका टेक्सचर कैसा हुआ है दिखाती हूँ, फिर आप लोगों को थोड़ा सा समझ में आएगा। और फिर इसको ऐसे ही देखिए मैं हाथ से रगड़ते जा रही हूँ और इसको ऐसे ही मिलाते जा रही हूँ मैं इसके अंदर। फिर इसके बाद में मैंने पानी लिया था। पानी मैंने कितना लिया था, एक कटोरी पानी था मेरा। देखिए ऐसा क्रम्बली टेक्सचर हो गया है। अब मैं जैसे इसमें पानी डालूँगी तो इसके अंदर शुगर है ना, वो शुगर पिघलनी शुरू हो जाएगी। इसीलिए आपको बिल्कुल भी कम ही पानी डालना है और ज़्यादा लिक्विड ही इसको करना नहीं है। और इसके बाद में हमको इसको अच्छी तरह से गूंद लेना है। सारा आटा हमारा इकट्ठा हो जाए, बस इसको हमें इतना ही गूंदना है। और अच्छी तरह से थोड़ा दबा दबा कर, थोड़ा इसमें ताकत लगेगा, थोड़ा मेहनत लगेगा <clears throat> और ये अच्छी तरह से इकट्ठा हो जाएगा। और देखिए अभी मैं आपको बताती हूँ, ये देखिए जो साइड में आटा है ना, इसको यहाँ पे यहाँ पे ले आए, इकट्ठा कर लीजिए। ऐसे ही खूब दबा दबा कर दबा दबा कर इसको एक जैसा कर लीजिए। देखिए मैंने ऐसे ही कर दिया है एक जैसा, और ये बिल्कुल भी एकदम जैसा हमारी खस्ता बनता है कचौरी ना, वैसे ही आटा तैयार हुआ है। अब अब इसको क्या करना है, ज़्यादा गूंदना नहीं है, इसमें बिल्कुल पानी वानी नहीं डालना है। अब हमें एक गीला रुमाल लेकर इसको बिल्कुल भी एक एक से डेढ़ घंटे के लिए इसे छोड़ देना है। दो घंटे के लिए भी आप छोड़ देंगे तो भी चलेगा, बट रुमाल बिल्कुल भी गीला होना चाहिए आपका। और इसके बाद में देखिए मैं यहाँ पे डेढ़ घंटे के बाद में अपने आटे को चेक कर रही हूँ। अब जाकर ये थोड़ा नरम हुआ है, इसका शुगर थोड़ा पिघल गया है। और वो क्लिप मुझसे मिस हो गई, मैंने उसको थोड़ा सा मसला था पाँच मिनट जितना, उसको मैंने मसल दी थी आटे को। इसके बाद में अब मैं थोड़ी थोड़ी लोइयाँ यहाँ पे ले ले रही हूँ। और ये लोई देखिए थोड़ी फटी फटी रहेगी तो इसका कोई टेंशन मत लीजिए, जितना लोई फटी फटी आपकी रहेगी ना, बस आटा आपका थोड़ा सा सॉफ्ट रहना चाहिए। और लोई जितनी फटी फटी रहेगी आपका जो शंकरपारी है उतना ही खस्ता बनेगा। ज़्यादा पानी डाल देंगे तो फिर अच्छा नहीं बनेगा, वो कड़क हो जाएगा, उसको तलने में भी बहुत टाइम चला जाएगा आपका। और देखिए ऐसे ही बेल रही हूँ ना मैं, ऐसे ही आप लोग भी बेल लीजिएगा। मैं बेल कर एक थोड़ी सी मोटी सी जो होती है एक लेयर, वैसा ही मैंने इसको बेला है। अब देखिए वहाँ पे मैंने काट के रखी हूँ साइड में प्लेट के अंदर, तो बस इतना ही मोटा हमको इसको बेल लेना है और कटर की सहायता से इसको काट लेना है। मेरे पास ये शंकरपारी काटने वाला ये कटर है तो मैं इसी से काट रही हूँ। अगर आपके पास नहीं होगा तो आप चाकू से भी काट लीजिएगा। चाकू से भी ये अच्छी तरह से कट ही जाता है। मेरे पास था तो इसलिए मैं इसी से काट रही हूँ। और अब हम इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। मैंने एक बैच वहाँ पे काट कर रख दी थी और एक तरफ मैंने तेल भी स्लो करके रख दिया है गरम करने के लिए। और ये जैसे जैसे ही आप बेलते जाएंगे ऐसे ऐसे ही आप तेल में डालते जाइए। और तेल का टेम्परेचर बिल्कुल भी आपको फास्ट नहीं रखना है, एकदम लो पे रहेगा आपका गैस का जो आँच है वो एकदम लो पे रहेगा और लो पे ही आपको इसको तलना है, ज़्यादा फास्ट पे तलना नहीं है, वरना क्या होगा, इसके अंदर हमने चीनी का पाउडर डाला है ना, तो वो क्या होगा, ऊपर से लाल हो जाएगा, अंदर से नरम ही रह जाएगा, या तो ऊपर से जल जाएगा और अंदर से बिल्कुल कच्चा रह जाएगा, ऐसा होगा। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक एक शंकरपारी का एक टुकड़ा डाला है, तो ये देखिए ये बिल्कुल सही गर्म है। अब मैं इसके अंदर हमारे सारे शंकरपारी डाल दूँगी जो हमने कट करके रखे थे। और एक साथ में ज़्यादा ज़्यादा ये तला जाता है। इसको पहले जब आप डालेंगे ना तो इसको बिल्कुल छेड़छाड़ मत करिएगा, ये धीरे धीरे अपने आप ही ऊपर आ जाएगा। और यहाँ पे आपको गैस बिल्कुल भी स्लो करना है। मैं बिल्कुल हल्के हाथ से इसको पूरी जगह पे फैला दी दी थी। देखिए आपने देखा, एकदम हल्के हाथ से। जब ये अच्छी तरह से नीचे से गर्म होगा ना तो देखिए अब ये अपने आप ऊपर आने लग जाएगा। एक एक नीचे से छूटते छूटते अपने आप ऊपर आ जाएगा, कोई चिपका भी नहीं रहेगा। अगर आपको लगेगा पहले कि चिपका हुआ था तो वो भी बाद में तेल में जाने के बाद में सब छूट जाएगा। और अब मुझे ऐसा लग रहा था कि थोड़ा ये सेट हो गया है तो मैंने एक बार सिर्फ चम्मच डाल के उसको मैंने हिलाई थी। और अब देखिए यहाँ पे ये स्टेबल हो चुका है, अच्छी तरह से इसको ये पकड़ चुका था तो मैं पलट रही थी। अब देखिए हमें ऐसा ही इसे तलना है, एकदम जैसे मैंने मीडियम किया था ना, तो ये मुझे तीन से चार मिनट लग गया था तलने के लिए। बिल्कुल भी गैस को एकदम स्लो रखना है आपको, बिल्कुल भी फास्ट नहीं करना है। अब ये रेडी हो चुका है, मैं इसको निकाल रही हूँ। और ऐसे ही करके आप अपना सारा जो शंकरपारे हैं उसको तल लीजिए। देखिए मेरे शंकरपारे में लेयर भी कितनी अच्छी आई है, आपको लेयर भी अच्छी तरह से दिख रही होगी इसके अंदर। तो यही था मेरा आज का ये रेसिपी, ये वीडियो मेरा आज का इतना ही था। और अब आपको नई रेसिपी के साथ में मैं नई वीडियो में मिलूँगी। तो अभी आपको मैं प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ। देखिए इतना खस्ता, इतना अच्छा हमारा ये शंकरपारी रेडी हुई थी ना। आप इसको ऐसे ही रख कर भी पंद्रह से बीस दिन तक खा सकते हैं। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब।